दोस्तों सब्सक्राइब करें ये एक समनाने यूटूब चैनल को और लेटेस्ट टेकलों इस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अपने मोबाइल पर इस बेल आइकन पर क्लिक परें दोस्तों सामने जो मोबाइल देख रहे हैं रेड्मी नोट फाइब परो इस मोबाइल को एडियल मूट में लाने के लिए आपको यहां पर टेस्टिंग प्रॉइंट सौड करना है उसके बाद आपका डाटा के बाल लगाना है आपको एडियल मूट आ जाएगा दोस्तों मैं कर दो कि यह मोबाइल रेड्मी नोट फाइब प्रो एंड्रोइड वर्जन 8.1.0 और रेड्मी वाइट टू एंड्रोइड वर्जन 8.1.0 इन दोनों मोबाइल में जो है अनलोकिंग में काफी प्रॉब्लम हो रहा था किसी भी बॉक्स में सपोर्ट नहीं था जिसको वज़ आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तों यह किसीफाय टूल 2.8 इस सेटप में आप डॉल्बमी नोट फाइब परो को अनलोक कर सकते हैं और इस टूल की लिंक आपको वीडियो के डिसकों मिल जाएगी आपको सिधा आपको यहाँ पे रेडन टूल पर क्लिक करना है उसके बाद MI account पे आपको जो है किलिक कर देना है automatically आपका mobile बूट करेगा और आपका MI account यहां से reset हो जाएगा और उसके बाद अगर मांग के चलिएगा आपको Google account अनलोक करना है तो आप जो है यहाँ पे reset FRP पर किलिक करेंगे तो आपका Google account जो है reset हो जाएगा और मांग के चलिए अगर आपको Redmi Note 5 Pro का flash file को read करना है तो आप read forever पर किलिक करके आप जो इसका flash file read कर सकते हैं और flash file आप इसमें write भी कर सकते हैं तो दोस्तों मैं वाद दूँ अगर आपको कि वीडियो अच्छा लगा और आपको यसी काम है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें Facebook वाटसप पर अपने दोस्तों के साथ और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं आपस नेक्स वीडियो में तब तक क खलेबाइ